तो चलिए गाइस, इन दोनों की पोल खोलते हैं अभी, ठीक है। बहुत बोल दिया यार, पोल खोलते हैं। मैंने बहुत सोचा कि इसके ऊपर मैं इस झंझट में नहीं पड़ूंगा, बिल्कुल बात नहीं करूंगा, बिल्कुल डिटेलिंग्स में वीडियो नहीं बनाऊंगा, लेकिन फिर सोचता हूं यार मैं नहीं बनाऊंगा तो कौन बनाएगा। मेरे ख्याल से तो कोई बनाएगा नहीं, कोई नहीं बनाएगा। तो इसलिए जो गलत है ना उसके ऊपर पर्दाफाश करना बहुत जरूरी है, और मैं करके ही रहूंगा, ठीक है, मैं करके ही रहूंगा। चाहे इस वीडियो को आप लोग शेयर करो ना करो, लोगों के पास पहुंचाओ ना पहुंचाओ, उन लोगों के पास पहुंचाओ ना पहुंचाओ, लेकिन मैं बोल के ही रहूंगा। तो चलिए बात करते हैं। तो पहले ही बात करेंगे आदि पुरुष के बारे में, ठीक है। आदि पुरुष के बारे में बात करेंगे जो कि इन दोनों का सबसे बड़ा हथियार है। आदि पुरुष की बात करके ही सलार को ट्रोल किया जा रहा है, प्रभास को ट्रोल किया जा रहा है। खासतौर पे आदि पुरुष की ही बात कर रहे हैं, खासतौर पे आदि पुरुष ही इन दोनों का सबसे बड़ा हथियार है, जो कि आदि पुरुष का नाम लेकर के ही सबका मुंह बंद करने की कोशिश कर रहे हैं लोग। तो आदि पुरुष के बारे में ही बात करते हैं पहले। देखो, आदि पुरुष को तो मैं भी डार्लिंग प्रभास की करियर की एक फ्लॉप, एक डिजास्टर नहीं मानता हूं, मैं कलंक मानता हूं। और मैं भी डार्लिंग प्रभास को कोसता हूं कि आदि पुरुष मूवी में डार्लिंग प्रभास जुड़ना ही उनका सबसे बड़ा गलती था। अगर डार्लिंग प्रभास आदि पुरुष में मूवी में नहीं होते तो शायद उनके ऊपर अभी ये उंगली नहीं उठ पाती। लेकिन वो मुद्दा नहीं है, वो मैटर नहीं है। इन दोनों का गलती क्या है मैं आपको बताता हूं। देखो, आदि पुरुष मूवी आया, आदि पुरुष मूवी सबने देखा, सब लोग ट्रोल करे, बहुत कुछ हुआ, ईच एंड एवरी वन, ठीक है ना, सबके सब आदि पुरुष मूवी को बहुत भला भला बुरा कहे, बहुत कुछ, बहुत ट्रोल करे, और वो चैप्टर क्लोज हो गया। लेकिन इन दोनों का प्रॉब्लम क्या है पता है? आदि पुरुष जैसा फिल्म बनाने के बाद भी प्रभास की स्टैंडम इतना कितना है, इतना कैसे है, प्रभास की लाइनअप इतना तगड़ी कैसे है, प्रभास की नेक्स्ट फिल्म के लिए लोग इंतजार क्यों कर रहे हैं, प्रभास की नेक्स्ट फिल्म को लोग सेलिब्रेट क्यों कर रहे हैं। इन दोनों का यही प्रॉब्लम है, समझ रहे हो आप। आदि पुरुष जैसा फिल्म बनाने के बाद भी प्रभास को लोग इतना प्यार क्यों कर रहे हैं, आदि पुरुष जैसा फिल्म बनाने के बाद भी प्रभास की लाइनअप इतनी तगड़ी क्यों है जो कि किसी का भी नहीं है। ये इन दोनों का प्रॉब्लम है। इन दोनों के हिसाब से प्रभास को सब लोग हेट करना चाहिए, इन दोनों के हिसाब से प्रभास की करियर अभी पूरा डाउन हो जाना चाहिए, कोई भी फिल्म नहीं आना चाहिए। इन ये लोग वो वीडियो में डायरेक्टली बोल रहे हैं कि आदि पुरुष अगर कोई और हीरो करता तो अभी दस साल तक उसका कोई भी फिल्म नहीं आता, तो प्रभास के साथ भी बिल्कुल वैसा होना चाहिए। <laughs> तो इन दोनों को मैं जवाब देना चाहूंगा ये आदि पुरुष वाले किस्से में हमारे इस वीडियो की।
प्रभास को लोग प्यार करते हैं, इसका मतलब किसी भी हीरो को, किसी भी इंसान को लोग प्यार करते हैं बस उसकी किरदार के लिए नहीं। प्रभास को लोग क्यों प्यार करते हैं, जाकर के उसकी रियल लाइफ को देखो, वो लोगों के साथ कैसे पेश आता है, ऑडियंस को कितना प्यार करता है, उसका ह्यूमैनिटी, उसका ऑनेस्टी किस तरह के, किस तरह से लोगों के साथ पेश आता है, किस तरह से, किस तरह से उन लोगों, लोगों को प्यार करता है, लोगों की मदद करता है, उसकी रियल लाइफ में क्या क्या होता है, आप जाकर के उसमें झांको थोड़ा, तभी तुम लोगों को पता चलेगा कि डार्लिंग प्रभास क्या है और उसको डार्लिंग क्यों लोग बोलते हैं। ठीक है, अरे देखो यार, किसी फिल्म में किसी एक्टर की किरदार को देख करके लोग अगर उसको हेट करने लगे तो जितने भी विलन लोग होते हैं ना भाई साहब, वो लोग तो सर्वाइव ही नहीं कर पाते ना। सोनू सूद इसके बहुत बहुत बड़े एग्जाम्पल है, वो हर एक फिल्म में विलन के किरदार में नजर आते हैं, एकदम से क्रूर काम करते हैं, लेकिन रियल लाइफ में हीरो है। पेंडा ये, ये मतलब कोरोना के टाइम पे कितना मदद कर रहे थे लोगों को। तो ये होता है एक्चुअली, लोगों को समझ में आता है कि फिल्म में जो दिखाया जा रहा है वो एक किरदार है, वो एक एक्टिंग है, लेकिन रियल लाइफ में बंदा कैसा है उसी हिसाब से उसको सच्चा प्यार किया जाता है। और प्रभास वही प्यार को डिजर्व करता है, वही प्यार को कमाया है, सिर्फ फिल्म के लिए नहीं। पृथ्वीराजसुकुमारन अभी अभी हाल ही में एक वीडियो में बोल रहे थे ना, एक इंटरव्यू में, कि उनको रेबल स्टार क्यों बोला जाता है मुझे नहीं पता, लेकिन डार्लिंग क्यों बोला जाता है मुझे अच्छी तरह से पता है। समझ रहे हो आप लोग? तो इसी वजह से डार्लिंग प्रभास की, डार्लिंग प्रभास को लोग इतना प्यार करते हैं। ठीक है, छोड़ो, आप लोगों का वो समझने की बस की बात नहीं है, क्योंकि आप लोगों के मन में हेट ही हेट है, नफरत ही नफरत है। अभी हम बात करते हैं सलार वाले किस्से की। <coughs> सलार को लेकर, सलार के साथ इन लोगों का क्या प्रॉब्लम है। देखो, सलार को लेकर के इन लोगों का क्या प्रॉब्लम है कि सलार मूवी पब्लिक को पसंद क्यों आई। ठीक है, इन लोगों का यही प्रॉब्लम है। सलार, सलार मूवी पब्लिक को पसंद क्यों आई, जो कि इन दोनों को पसंद नहीं आया। तो ये लोग ये भी बोल रहे हैं कि पब्लिक को पसंद नहीं आई है, बस आ, मेकर्स ही पसंद कर रहे हैं, डार्लिंग प्रभास के फैंस ही पसंद कर रहे हैं। मतलब तुम लोग ये कहना चाहते हो कि जो लोग भी थिएटर से निकल करके आ रहे हैं, सलार मूवी की गूंज उठा रहे हैं, सलार मूवी का नाम ले रहे हैं, हैं सलार सलार कह के चिल्ला रहे हैं, देवरथा राय सर करके वो इंटरवल वाली बात को चिल्ला रहे हैं, वो सब फेक है। मतलब तुम ये कहना चाहते हो कि दुनिया भर के जितने भी लोग ओवरसीज में जो फॉरेनर्स जो ऑडियंस होते हैं वो लोग, फिर इंडिया में जितने भी लोग हैं, जितने लोग भी सलार मूवी के नारा चिल्ला रहे हैं, वो सब डार्लिंग प्रभास के फैंस हैं। इसका मतलब ये हुआ तो डार्लिंग प्रभास का स्टैंडर्ड और भी ज्यादा बढ़ गया है, मतलब ईच एंड एवरीवन सब लोग फैंस हो गए यहाँ पे, हैं? अरे सारे के सारे ऑडियंस फिल्म को पसंद कर रहे हैं, नेटफ्लिक्स पे चल गया, हर जगह पे चल गया, तुम लोग इतना नेगेटिविटी फैलाए फिर भी फिल्म इतना कमाई करी, तो कैसे हुआ, किस तरह से हुआ? तुम दोनों को पसंद नहीं आई तो फिल्म गलत हो गया। फिर इतने लोगों को पसंद आया है फिल्म। और ये सूरज कुमार क्या कह रहा है वहां पे? सूरज कुमार ये कह रहा है कि कॉर्पोरेट बुकिंग हुआ है, सलार का कॉर्पोरेट बुकिंग हुआ है, ठीक है। और ऊपर से ये भी कहता है कि केजीएफ चैप्टर टू के मेकर्स बहुत अच्छे हैं, वो लोग मेरे साथ बात कर रहे थे, मैं उनके मिल, उनसे, उनसे मिला था। और ये आ, प्रशांत नील जी के जो वाइफ है लिखिता मैम, उनके साथ अभी भी वो बात करता है, वो लोग बहुत अच्छे हैं। लेकिन सलार के मेकर्स जो है ना, वो लोग वो लोग वो लोग कॉर्पोरेट बुकिंग करे हैं। क्या बोलते वक्त तुम्हारा सेंस कहीं उड़ गया था कि दोनों मूवी के मेकर्स दोनों सेम है बोल करके? सलार मूवी बना दिए प्रभास के साथ तो वो लोग गलत हो गए, और KGF chapter two movie, KGF movie बना दिए रॉकी भाई के साथ, रॉकिंग स्टार यश के साथ, वो लोग अच्छे हो गए। ये क्या है? तुझे बुला लिए उस टाइम पे अच्छे हो गए, और अभी प्रभास है यहाँ पे तो वो लोग बुरे हो गए। क्या कहना क्या चाहता है तू, है? ये मेरे समझ में नहीं आया। और ये लोग क्या कह रहे हैं कि सलार मूवी जो है लोगों को पसंद नहीं आई है और लोग वैसे ही चिल्ला रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको तुम दोनों को कहना चाहूंगा, अगर सलार मूवी को सलार मूवी जो है लोगों को पसंद नहीं आई है, वहां पे जो एलिवेशन, जो बिल्डअप, जो एक्शन, जिसको लोग पूरा एंजॉय कर रहे हैं वो सारा चीज को, वो बस मेकर्स को पता है कि वहां पे सब कुछ चल रहा है, लेकिन ऑडियंस यहाँ पे पूरा ठंडा बैठे पड़े हैं। ओके, तुम लोगों को अगर ऐसा लगा है तो भाई तुम लोग वहां पे सलार टू के बारे में जिक्र क्यों नहीं करे? अगर सलार मूवी को लोग पसंद नहीं करे हैं तो सलार टू मूवी नहीं चलना चाहिए। तो वहां पे तुम्हारे दो घंटे की वीडियो में ये बात क्यों नहीं बोली कि सलार टू मूवी कमाई नहीं कर पाएगा, सलार टू मूवी फ्लॉप हो जाएगा, ये बात क्यों नहीं करे बताओ मुझे, हैं? अगर तुम दोनों इतना सही हो, ऑडियंस बिल्कुल सलार मूवी के साथ कनेक्ट नहीं हुआ है, सलार मूवी एक बेकार मूवी है, बस फैंस को ही पसंद आया है, तो सलार टू मूवी नहीं चलना चाहिए। जैसे हर एक सीक्वल मूवी के साथ होता है, जैसे ब्रह्मास्त्र कहीं घुसा पड़ा है, उसका पार्ट टू का कोई नामो निशान नहीं है कुछ भी। ऐसे बहुत सारी फिल्में पार्ट वन बना देते हैं। ये आ, कौन सा अजय देवगन सर का जो फिल्म आया था, कैथी का जो रीमेक था, कौन सा फिल्म है वो नाम भूल जा रहा हूं मैं, है वो फिल्म का भी पार्ट टू का कुछ भी नामो निशान नहीं है। अगर पार्ट वन अच्छी तरह से काम नहीं करता है तो पार्ट टू के बारे में तुम लोग तो बोलना चाहिए कि सलार टू बिल्कुल काम नहीं करेगा, वो पिट जाएगा, फ्लॉप हो जाएगा। क्यों नहीं बोले? एक शब्द भी तो सलार टू के बारे में कुछ नहीं बोले हैं तुम लोग, और सलार के बारे में यहाँ पे डींगे मार रहे हो। मेरे कहने का मतलब यहाँ पे ये है दोस्त कि इन इन दोनों का ना क्या प्रॉब्लम है कि सलार मूवी जो है ना बस एक बुरी मूवी है, और आदि पुरुष के बाद सलार मूवी आ करके फ्लॉप हो जाना चाहिए था। आदि पुरुष बना दिया है प्रभास, अभी सलार मूवी उसका आ रहा है और लोगों का गलत रिएक्शन होना चाहिए और सलार मूवी को फ्लॉप करना चाहिए, लेकिन सलार मूवी तो ब्लॉकबस्टर हो गई, सलार मूवी तो ब्लॉकबस्टर हो गई, फिर तो इन दोनों का फट गया। तो इसलिए इस तरह का फ्रस्ट्रेशन वाली बात कर रहे हैं। ओके, तो सलार मूवी की बात हो रही है तो मैं यहाँ पे फाइटर की बात कर लेता हूँ। फाइटर मूवी को लेकर के ना गाइस ये लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं। फाइटर मूवी पूरा एकदम से मास्टरपीस मूवी है, बहुत कमाल की मूवी है, ये है वो है, ढिमका फलाना, बहुत कुछ बोले हैं, लेकिन जरा भी जिक्र नहीं करे हैं सिद्धार्थ आनंद के बारे में। ठीक है, सिद्धार्थ आनंद का जो स्टेटमेंट आया था फ्रस्ट्रेट वाला कि लोग फ्लाइट में नहीं बैठे हैं इसलिए मेरे फिल्म को समझ में नहीं आया उन लोगों को, जो इस तरह का जो एक स्टेटमेंट था उनका, हुँ? उसके बारे में ये लोग जिक्र नहीं करे। क्या इतना रेयर वाली बात था वो जो इन लोगों के दिमाग में नहीं आया? वो तो पूरा हाईलाइट मचा दिया था, पूरा एकदम से हर तरफ छा गया था सिद्धार्थ आनंद का वो वाला स्टेटमेंट। तो इसके बारे में ये लोग क्यों नहीं बात करें, क्यों नहीं बात करें बताऊं मैं तुम लोगों को? क्योंकि उसके दिमाग में जो चल रहा है ना, सिद्धार्थ आनंद के दिमाग में जो चल रहा था वैसा वाला चीज ये लोग भी कर रहे हैं ना, ऑडियंस को फूल्स बताने का।
सिद्धार्थ आनंद कह रहा है कि फ्लाइट में लोग नहीं बैठे हैं इसलिए फाइटर मूवी उन लोगों को समझ में नहीं आया, मेरे फिल्म देखने का वो लोग औकात नहीं रखते, मतलब ऑडियंस को ही वो गलत ठहरा रहा है। उसका फिल्म बहुत अच्छा है लेकिन ऑडियंस बुरे हैं। ठीक उसी तरह यहां पे इन दोनों का भी वही दावा है कि सलार मूवी बुरी मूवी है, ठीक है, लेकिन ऑडियंस ही फूल्स है जो कि सलार मूवी को पसंद कर रही है। समझ रहे हो मेरी बात? तो दोनों का, सिद्धार्थ आनंद और इन दोनों का जो माइंड सेट जो है ना वो सेम है, इसलिए सिद्धार्थ आनंद वाली बात को ये लोग नहीं करते हैं। वहां पे कहना चाहिए ना, देश की बात करते हो, ऑनेस्टी की बात करते हो, धर्म की बात करते हो, सिद्धार्थ आनंद जो बोला है वो सही बात है। फ्लाइट में बैठो और फिल्म देखने आओ, आप लोगों को समझ में आएगा, ये सही बात है। क्यों नहीं कर रहे दो घंटे बारह मिनट का वीडियो में है? ऑनेस्टी की बात करते हो तुम दोनों। केजीएफ चैप्टर टू के बारे में शान बोल रहा था, कहता है कि एक्ट ऑफ टेररिज्म, कि असेंबली में घुस करके रॉकी भाई एक मिनिस्टर को उड़ा देता है। इस तरह की चीजें अगर बॉलीवुड में होता तो लोग इसको एक्सेप्ट नहीं करते। अरे पागल, वो मास मूवी है और मास मूवी में ये सारा चीज होता है। मेकर्स को ये समझ में आता है कि मैं जितना हीरो का बिल्डअप दिखाऊंगा, हीरो का जितना राउडी दिखा राउडीपना दिखाऊंगा, एक्शन दिखाऊंगा, जितना पावरफुल दिखाऊंगा, लोगों को उतना पसंद आएगा और उसी हिसाब से वो फिल्म में बहुत सारा एलिवेशन, बहुत सारा एक्शन, बहुत सारा चीज डाला जाता है और मास मूवी में ये सारा चीज होता है। अगर रियल लाइफ के बारे में तू बोल रहा है ना, तो मैं तुझे एग्जाम्पल देना चाहूंगा। हर एक नौजवान हमारे देश का, सब लोग ये सोचते हैं कि मैं मिनिस्टर को जाकर के उड़ा दूंगा, क्योंकि उन लोगों को जॉब नहीं मिलता है। बहुत सारे चीज सिस्टम में फंस करके उन लोगों की जीवन, उन लोगों के करियर बर्बाद हो जाती है। पढ़े लिखे बेकारी कितना है हमारे देश में, तुम जानता है? तुझे पता है तुझे उसके बारे में? तो वो लोग क्या सोचते हैं उनके दिमाग में पता है? तो वो सारा चीज को वो फिल्मों में दिखाते हैं ये लोग, मास फिल्मों में, कि जा करके किसी मिनिस्टर को उड़ा देने का। क्या जवान मूवी में मिनिस्टर लोगों के साथ शाहरुख खान नहीं कर रहा था कुछ? हाँ, जवान मूवी की बात हुई तो मैं लोग तुमको बताना चाहूंगा, वो जो गन का ट्रिगर जो काम नहीं करता है जवान मूवी में, है क्या हमारे इंडियन आर्मी इतना बेवकूफ है? उन लोगों को इतना नहीं पता कि गन का ट्रिगर काम नहीं कर रहा है, जाकर के जंग लड़ जंग लड़ रहे हैं जाकर के, युद्ध कर रहे हैं जाकर के, इतना बेवकूफ है वो लोग। वो चीज दिखा रहे हैं, बहुत सारा चीज को भी कंसिडर किया जाता है पागल कुपड़ियों, बहुत सारा चीज को भी कंसिडर किया जाता है मास फिल्मों में, क्योंकि लोगों को मजा आना चाहिए। मास फिल्म है, एक्शन, एलिवेशन, ये सारा चीज होगा, लोगों को पसंद आएगा। और वो चीज को लेकर के मद्देनजर, उसको मद्देनजर रखते हुए मेकर्स जो है फिल्म को बनाते हैं। समझ में आया? तो मास फिल्मों में बहुत सारा चीज होता है, ठीक है। थिएटर की बात होती है यहाँ पे। सूरज कुमार बोलता है <coughs> सूरज कुमार बोलता है कि 2023 में जवान और पठान आया, उसके बाद लोग थिएटर जाने लगे और थिएटर में भीड़ जमने लगी। अरे पागल, 2022 में केजीएफ चैप्टर टू के नाम पे, ये ट्रिपल आर के नाम पे तू नाच रहा था, तू नाच नाच करके रिव्यू दे रहा था। मार्शल मूवी आया था, पुष्पा मूवी आया था, केजीएफ चैप्टर टू मूवी आया था, ट्रिपल आर मूवी आया था, द कश्मीर फाइल्स मूवी आया था, कितने सारे फिल्में 2022 में आए थे।
थिएटर्स का भीड़ तुझे पता है ना, तू रिव्यूअर्स है ना, या फिर मोबाइल में देख करके रिव्यू दे रहा था नाच नाच करके, और बस पठान और जवान को थिएटर में जाकर के देखा है तू, है? थिएटर्स में भीड़ लगने का जो ये सिलसिला है ना, ये बाहुबली, बाहुबली टू, केजीएफ, पुष्पा, ये सारा फिल्म जो आया है ना तभी से हुआ है, पहले नहीं होता था। पठान और जवान की वजह से थिएटर में भीड़ लगे है। इतना मतलब घटिया सोच मेरे समझ में नहीं आता है यार, किस तरह से मतलब इतना नॉनसेंस वाली बात, ओ my God है। ट्रिपल आर और केजीएफ चैप्टर टू के साथ कितना कि, किस तरह का ये बहुत ये मतलब उसके साथ नाच रहा था, उसको नाच नाच करके वो वो जो बाराती में जो उड़ाते हैं वो सारा चीज कर करके ये रिव्यू दे रहा था, लेकिन अभी बोल रहा है कि पठान और जवान के बाद ही थिएटर में भीड़ लगे। ओह माय गॉड, इतना चाटू, ओह। ठीक है, साउथ फिल्मों के बारे में सूरज कुमार बोलता है। साउथ फिल्मों के बारे में क्या बोलता है कि मलीवुड की फिल्में जो है बहुत अच्छी बनती हैं, मलयालम फिल्में बहुत अच्छी बनती हैं, उस फिल्म को लेकर के साउथ की वाहवाही उड़ाना चाहिए। कुछ समय पहले ये क्या बोल रहा था, कन्नड़ा फिल्मों को, सैंडलवुड की फिल्मों को तारीफ कर रहा था, ठीक है। लेकिन अभी सैंडलवुड क्या है, सैंडलवुड फिल्मों में बहुत खतरनाक फिल्में बनने लगी है, ऐसी ऐसी फिल्में बनने हजार करोड़ के ऊपर जाने लगी है, और ऐसी ऐसी फिल्में बनी है जो कि बॉलीवुड को डोमिनेट भी कर दे, कर देगा। ओके, तो सैंडलवुड अभी ऊपर आ चुका है, कॉलीवुड भी ऊपर आ चुका है अभी, कमल हसन सर वहां पे है, थलपति विजय है, सूर्या है, कंगुवा बना रहे हैं, बहुत सारे हैं, ये चियान विक्रम है, थंगालन बना रहे हैं, और साउथ तो बहुत पहले से, टॉलीवुड तो बहुत पहले से, बाहुबली टू के टाइम से वहां पे, पुष्पा में अल्लू अर्जुन आ रहे हैं, प्रभास आ रहे हैं, बहुत सारे हीरो हैं वहां पे आ रहे हैं, जूनियर एनटीआर, रामचरण आ रहे हैं, बहुत सारे हैं। तो सैंडलवुड, टॉलीवुड, कॉलीवुड, अभी उन लोगों का रुतबा बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, वो लोग बॉलीवुड को एकदम से डोमिनेट कर चुके हैं, ठीक है। लेकिन मलीवुड में अभी वो दम नहीं है अभी के लिए। जब हो जाएगा ना, मलीवुड में भी ये सारा चीज देखने को मिलेगा, जब मलीवुड में भी इस तरह की फिल्में बनने लगेंगी तो वो मलीवुड को भी बुरा बोलेगा, और पूरा एंटायर साउथ फिल्म का इंडस्ट्री जो है ना वो सारे के सारे बुरे हो जाएंगे। पहले कन्नड़ा को सपोर्ट करता था क्योंकि उसको लगता था कि कन्नड़ा में ऐसा फिल्म नहीं बनेगा, वो बॉलीवुड को डोमिनेट नहीं, तो बॉलीवुड को वो डोमिनेट करने लगे तो मलीवुड में चला गया है वो, ठीक है। गाइस, मैं सूरज कुमार के बारे में एक चीज बोलना चाहूंगा, ये ना शुरू से चैनल जब से शुरू किया ना तभी से साउथ फिल्मों का चार्ट चार्ट कर चार्ट चार्ट करके अपने चैनल को बनाया, इतने सारे सब्सक्राइबर को गेन करे, ठीक है, इतने सारे सब्सक्राइबर को गेन करे। बॉलीवुड को हमेशा ये डोमिनेट किया है, बॉलीवुड को हमेशा डोमिनेट किया है। ये एनबीके सर को ट्रोल करता है, लेकिन एनबीके सर की वो जो फिल्म आया था कौन सा, आ, कौन सा फिल्म है, मैं एम भक्ति बाबू फिल्म का नाम भूल जाता हूँ एक्चुअली, कौन सा फिल्म था यार, बस भगवान शिव के ऊपर ही मतलब उनका जो ये होता है, ओके, ये मेरा प्रॉब्लम है एक्चुअली, एम भक्त मैं ठीक लोगों का ठीक नाम भूल जाता हूँ, ठीक है। वो जो फिल्म आया था वो फिल्म का रिव्यू ये कर रहा था और वहां पे आमिर खान की पीके मूवी को ट्रोल कर रहा था, ओ my God movie को ट्रोल कर रहा था। मतलब बॉलीवुड को हमेशा साउथ फिल्मों का रिव्यू करते बाद बॉलीवुड को हमेशा ये ट्रोल करता था, और ये सारा चीज कर करके कर करके अपने चैनल को इतना बड़ा बनाया। ओके, उस टाइम पे दीक्षा शर्मा को वो ट्रोल करता था, बॉलीवुड की फिल्म को ट्रोल करता था और अपने चैनल को इतना बड़ा बनाया। अभी चैनल थोड़ा सा ग्रो हो गया है, लोग उसको देखने लगे हैं, तो अभी बॉलीवुड को प्रोटेक्ट करने आ गया ये, और साउथ फिल्मों को गलत बोलने लगा है। मतलब जिस थाली में खाओगे उस थाली में धूल ये करोगे, ठीक है। तो यही फितरत है उसका। आप जाओ उसका पूरा पुराना का पुराना सारा सारा का सारा का सारा वीडियो देखो। साउथ फिल्मों का किस तरह के बात करता था वो, साउथ फिल्मों का ही बात करता था। ऐसा लगता था कि जैसे साउथ फिल्मों में, साउथ साउथ इंडस्ट्री में ही फिल्म बन रहे हैं, यहाँ पे नहीं बन रहे, बिल्कुल वैसा वाला बात वो करता था। <coughs> अभी जो जो चीज भी होता है ना साउथ और बॉलीवुड के बारे से, जो सारी चीजें, वो उसका ही बात है सब कुछ। साउथ फिल्मों का चाट चाट करके चैनल को बढ़ाओ और अभी बॉलीवुड का चाटो, तो ये है उसका फितरत। ओके, और गाइस मैं एक चीज यहाँ पे कहना चाहूंगा, इन दोनों को शायद ये लगता है, ये दोनों शायद ये सोचते हैं कि किसी भी फिल्म का कलेक्शन अगर 100 करोड़ आती है ना, तो ये दोनों ही 50-50 करोड़ दिए हैं शायद। ओके, कोई भी फिल्म बनती है तो इन दोनों के लिए ही बनती है मेरे ख्याल से, ऑडियंस के लिए नहीं बनती है, ठीक है। इसलिए ऑडियंस को ये लोग बेवकूफ बोल रहे हैं, इसलिए ऑडियंस को ये लोग फिल्म देखने के लायक नहीं रखती है, इस तरह की बात कर रहे हैं। मेरे मैं मैं एक चीज इन दोनों को कहना चाहूंगा एंड ऑफ दिस वीडियो, अरे किसी फिल्म को अगर ऑडियंस पसंद कर रही है तो तुम लोगों की क्यों जल रही है? फिल्म जो है ऑडियंस के लिए ही बनती है, ठीक है। कोई भी मेकर्स फिल्म बनाते हैं तो किसी मतलब क्रिटिक के लिए, किसी रिव्यूअर्स के लिए, या फिर तुम जैसे झाटुओं के लिए फिल्म नहीं बनती है मेरे भाई। फिल्म बनती है एक एक ऑडियंस के लिए। अगर वही ऑडियंस को फिल्म पसंद आ रही है, अगर वही ऑडियंस फिल्म को एंजॉय कर रहे हैं, तो तुम लोगों का क्या प्रॉब्लम है? क्यों चिल्ला रहे हो आकर के यहाँ पे? अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए कोशिश कर रहे हो, हैं? समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। तो गाइस अगर बोलूंगा तो बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। तो वैसे भी 17-18 मिनट का वीडियो हो चुका है, यहीं पे रुक जाते हैं। आगे आप लोगों की मर्जी है, वीडियो को शेयर करो और उन लोगों के पास पहुंचा दो, लोगों के पास पहुंचा दो। लेकिन मैं एंड ऑफ दिस वीडियो बस एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, इतना खतरनाक नमूना मैं अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा हूँ दोस्त, जो ये दोनों काम कर रहे हैं। मतलब ऑडियंस को फुल्स बताना ये कहाँ की बात हुआ यार। फिल्म जो ऑडियंस के लिए बनती है, ऑडियंस को पसंद आ रही है, वो चीज़ इन दोनों को हजम नहीं हो रहा है। सलार मूवी को सारे के सारे ऑडियंस एंजॉय कर रहे हैं, ओवरसीज में, इंडिया में, सबके सब सलार 2 के लिए अब सब लोग मर रहे हैं। जहां पे भी किसी भी पोर्टल में कोई भी जगह पे पोलिंग वगैरह हो रहा है तो सलार 2 के लिए ज़्यादा पोलिंग जा रहा है, ज़्यादा लोग, ज़्यादा परसेंट के लोग इंतजार कर रहे हैं उस फिल्म के लिए। बहुत सारी चीज़ को ये लोग हजम नहीं कर पा रहे हैं। फिल्म बनती है ऑडियंस के लिए, ऑडियंस फिल्म को पसंद कर रहे हैं, लेकिन इन दोनों का क्या प्रॉब्लम है मुझे नहीं पता। Okay, thanks for watching, have a nice day.